दोस्तों, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल targatnaukariR पर। और आप देख रहे हैं लॉकडाउन के बढ़ने पर परीक्षाओं पर बड़ा फैसला, यानी कि लॉकडाउन कल बढ़ बढ़ गया है और सत्रह मई लॉकडाउन कर दिया गया है, सत्रह मई तक रहेगा लॉकडाउन। ठीक है, पहले तीन मई था, अब जो है सत्रह मई कर दिया है। तो परीक्षा पर इसका प्रभाव पड़ा है। तो देखते हैं लॉकडाउन बढ़ने पर परीक्षाओं पर बड़ा फैसला आया है और परीक्षाएं अब कब होंगी, इस पर क्या कहा गया है सरकारों के द्वारा, चलिए हम न्यूज़ पर। ठीक, इससे पहले आप अगर नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे भी कोई भी न्यूज़ हो, किसी भी आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आप इस चैनल पर प्राप्त कर सकते हैं। ठीक, उसके बाद अपने कमेंट में अपनी यूनिवर्सिटी का नाम बता सकते हैं आप कि आपकी यूनिवर्सिटी कौन सी है। फिर जैसे ही उस यूनिवर्सिटी से संबंधित कोई भी फैसला आएगा वो हम लेकर आ जाएंगे। ठीक है, चलते हैं न्यूज़ पर। आज के हैं दैनिक जागरण अखबार पर और ये आज का ही अखबार है। ठीक, तो ये लिखा है लॉकडाउन खुलने पर ही शुरू होगी स्कूल में प्रवेश प्रक्रिया। ठीक, प्रवेश प्रक्रिया के बारे में बात की गई है और परीक्षाओं के बारे में बात की गई है। चलते हैं पूरी न्यूज़ पर। देखिए पूरी न्यूज़ पढ़ते हैं। इसमें लिखा है तय होंगे नए सुरक्षा मानक, क्लासरूम का भी बदलेगा स्वरूप, फिलहाल सत्रह मई तक करना होगा इंतजार, मंत्रालय जारी करेगा गाइडलाइंस। ठीक है, पूरी न्यूज़ पर कहा गया है कि विश्वविद्यालय सहित सीबीएसई से जुड़े देश भर के स्कूलों में बच्चों को प्रवेश की राह दिख रहे लोगों का फिलहाल अब लॉकडाउन खुलने तक इंतजार करना हो पड़ेगा। सरकार ने लॉकडाउन तक सभी स्कूलों, शैक्षणिक संस्थानें बंद कर रखने का फैसला लिया और जिसे अब तीन मई से बढ़ाकर सत्रह मई कर दिया गया है। हालांकि इस बीच पूरे प्रवेश प्रक्रिया को ऑनलाइन शुरू करने की भी तैयारी की जा रही है, लेकिन सभी लोगों के पास इंटरनेट की उपलब्धता को नहीं देखते हुए केंद्रीय विद्यालय जैसे संगठन ने प्रवेश प्रक्रिया फिलहाल लॉकडाउन तक स्थगित की रखने का फैसला लिया है। वहीं कोरोना के खतरे को देखते हुए मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने स्कूलों के लिए नए सुरक्षा मानकों को तय करने और काम शुरू करने के लिए कर दिया गया है, जिससे जिससे स्कूलों के खुलने पर अनिवार्य रूप से लागू करना होगा। इनमें शारीरिक रूप से दूरी, लिहाज रूम यानी शारीरिक दूरी बनाए रखने, क्लासरूम की क्षमताओं को नए सिरे से तय करने सहित पुस्तकालयों में एक समय में बच्चों की मौजूदगी, उनके आने जाने की व्यवस्था आदि शामिल किया जा गया है। ठीक है, ये इसमें मेन मेन खबर देखते हैं। इसमें कहा गया है चालीस से पचास पैंतालीस बच्चों की जगह अब बीस बच्चे होंगे। ठीक है, ये परीक्षा अगर होगी यहाँ, ठीक है, क्लासरूम चलेगा तब भी जो कितने बच्चे होंगे, बीस बच्चे होंगे, चालीस से बीस बच्चे होंगे, चालीस से पैंतालीस बच्चे से उसमें बीस बैठेंगे। और इसी तरह स्कूल बच्चों की सेहत की ध्यान, इनकी सेहत का भी ध्यान रखा जाएगा। स्कूलों की कैंटीन में बच्चों की जंक फूड की जगह जैसे फूड उपलब्ध कराए जाएंगे और जो कि इम्यूनिटी मजबूत करते हैं, इम्यूनिटी जो मजबूत करते हैं, क्योंकि जिसकी इम्यूनिटी पावर ज़्यादा अच्छी है तो वो कोरोना वायरस से जो है वो ज़्यादा प्रभावित नहीं हो रहा है। तो इस वजह से इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए ये जो है फैसला लिया गया है। और लेकिन लॉकडाउन ख़त्म होने के बाद पहली और छठी जैसी कक्षाएं प्रवेश प्रक्रिया जरूर जरूर शुरू हो जाएंगी। ठीक है, तो अब जो भी काम होगा वो कब होगा, सत्रह मई के बाद। सत्रह मई का जो लॉकडाउन है उसके बाद ही इसमें फैसला लिया जाएगा कोई भी। ठीक, तो बने रहिए हमारे साथ और चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कोई भी न्यूज़।